क्या हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी है कि हम अपने बच्चों का अच्छे से स्कूल में अड्मिशन करवाएं? हर दिन उनकी डाइरी चेक करें और मुतमाइन हो जाएं? स्कूल बस है? टिक स्कूल लंच प्रोवाइड करता है? टिक स्कूल में सिर्फ इंग्लिश में बात होती है टिक स्कूल में बड़ा सा प्लेगराउंड है टिक स्कूल में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज होती है टिक स्कूल में मॉरल एजुकेशन है टिक लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा है कि क्या हमारे बच्चे स्कूल में या घर पर या बाहर सेफ हैं। बच्चों को अच्छे कपड़े और अच्छे अच्छे टॉयस से ज़ादा आपकी तवज्जो या अटेंशन की जरूरत होती है। स्कूल पर या घर पर गली में या फैमिली फंक्शन में आप अपने बच्चों से बेखबर ना हो जाएं। चाइल्ड सेक्शुल अब्यूज हमारी सोसाइटी की एक बड़ी बीमारी है और कड़वी हकीकत है। और ये कोई एकका दुका इवेंट नहीं बलकि ये बहुत प्रिविलेंट है। ये सुनकर आपको शौक लग सकता है कि इंडिया में 53% बच्चों के साथ किसी ना किसी फॉर्म में सेक्शुल असॉल्ट होता है। मतलब आधे से भी जादा बच्चे इस ट्रॉमा से गुजरते हैं। हमें नहीं पता मतलब ये नहीं कि कुछ हो नहीं रहा। And all is well, हमें नहीं पता मतलब हमारे बच्चे शर्म की वजह से या डर की वजह से खामोश है। बोल नहीं रहे और चुप चाप सहे जा रहे हैं। जागिये और होश में आईए। जानिये कि आपके बच्चे की जिंदगी में क्या चल रहा है। आपकी मदद के लिए ये कुछ गाइड लाइन्स हैं। अपने बच्चों के लिए डेली थोड़ा वक्त निकालें और उनके साथ फ्रेंडली बनें। आपके बच्चे सबसे जादा खरीब सिर्फ आपसे हों। वो आपके साथ इतना कमफर्टेबल हों कि हर बात बिना जजखक और बिना किसी डर के आपसे शेयर कर सकते हों। वो आप पर पूरा ट्रस्ट करते हों। और उनको इस बात का यखीन हो कि आप उनकी हर बात पर बिलीव करेंगे। अपने बच्चों को रिलेटिव या फ्रेंज के यहां छोड़ने से पहले इस बात को एंशॉर करिये कि वो वहां सेफ होंगे, खासकर फंक्शन्स में और वेकेशन्स के टाइम। पता रखिए कि आपका बच्चा, आपकी बच्ची स्कूल में किसके साथ रहती है या रहता है, अगर वो कम उम्र है, तो उसका हाई स्कूल के बच्चों के साथ किस तरह का इंटरेक्शन है। नमबर फोर, जिस आटो या बस में वो कम्यूट करते हैं, वो कितने सेफ हैं। या कमपाशनेट टच में और एक सेक्शूल टच में क्या फर्क होता है। तब ही जाकर वो सही टाइम पर आपको अलाम कर पाएंगे। नमबर सेवन, अपने बच्चों को निडर और बहादुर बनाएं। ऐसे इंस्टेंसेज में नो कहने की हिम्मत उनके अंदर पैदा करें। नमबर एट, अपने बच्चों को बोज समझ कर कम उम्में स्कूल में एडमिशन ना करवाएं। बच्चा इस्कूल तब तक ना जाए जब तक वो क्लियरली बात करना ना सीख लें। और जो चीजें हमने अब तक बताई हैं उनकी थोड़ी बहुत समझ ना आ जाएं। नमबर नाइन, लास्ट बट नॉट दे लीस्ट, बच्चों की सेक्योरिटी और सेफटी के हर एस्पेक्ट को हर वक्त प्रियॉरिटी दे, बिल्कुल भी लाइट ना लें और उनकी भलाई की दुआ करते रहें। याद रखें, आुलाद के लिए पेरेंस की दुआ बहुत असर लाती है, हादसे के होने का इंतजार मत करिये, आपके बच्चों की सेफटी आप ही की जिम्मेदारी है।